नमस्कार, आज मैं रीढ़ की हड्डी के टेढ़ेपन, जिसको कुबड़ापन भी कहते हैं, उसके बारे में बहुत सारे जो सवाल मुझसे पूछे जाते हैं उसके बारे में मैं बतलाना चाहता हूं एक बार फिर से कि जो कुबड़ापन है या रीढ़ की हड्डी का टेढ़ापन है जो अपने आप होता है बिना चोट लगे या बिना किसी इन्फेक्शन या कैंसर की बीमारी के, जो कई सारे बच्चों में बचपन से ही होता है, कभी-कभी जन्म से ही होता है और कुछ लोगों में बाद में पता चलता है। मुख्य रूप से इन सब का कारण जन्म से कुछ हड्डी में गड़बड़ी होती है। तो इसका कैसे इलाज करना चाहिए? लोग बार-बार पूछते हैं कि कब surgery करना चाहिए, surgery करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये कितना खतरनाक है, ठीक हो जाएगा या नहीं। इस बारे में मैं कुछ मोटी-मोटी स्पष्ट बातें बतलाना चाहूँगा आपसे कि रीढ़ की हड्डी का टेढ़ापन बहुत रेयर बीमारी नहीं है, बहुत लोगों को होता है। उसके इलाज की ज़रूरत चाहे वो बचपन में हो, कोई बच्चा हो या ग्रोन अप एडल्ट्स बड़े हों, दोनों में ही होता है। उसके कुछ स्पेशल इंडिकेशंस हैं। यदि जो टेढ़ापन है उससे जो कोण बनता है वो बहुत ज़्यादा होता है, उसका मेजरमेंट है, जब वो बहुत ज़्यादा होता है तो उसकी surgery करने की ज़रूरत अवश्य होती है। खासकर यदि पाँव में किसी तरह की कमजोरी या सुनापन होता है तो उसको करना ज़रूरी होता है, ज़रूर से करना चाहिए।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये channel TheHealthcareToday और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
एक बात यह है कि यह जो टेढ़ापन है वह यदि कोण कम है, एंगल कम है, तो भले उसकी ज़रूरत, surgery की ज़रूरत ना हो, लेकिन वह अपने आप शायद ही ठीक होता है। कुछ एक्सरसाइज वगैरह से कभी-कभी हल्का-फुल्का ठीक हो भी सकता है, लेकिन पूरी तरह से ठीक नहीं होता है। लेकिन उससे कोई ज़िंदगी पर असर नहीं पड़ता है, उस इंसान को कोई तकलीफ़ नहीं होती है। कभी-कभी कोई तकलीफ़ तो नहीं होती है, लोग चलते फिरते रहते हैं, लेकिन ये टेढ़ापन इतना इतना ज़्यादा होता है कि वो ख़तरनाक होता है और हल्के फुल्के चोट में भी उनको पाँव में तकलीफ़ हो सकती है, या वो इतना बुरा लगता है, जो शब्द है ये कुबड़ेपन का, उन लोगों में surgery की ज़रूरत होती है, करनी चाहिए। अब बात आती है कि यह कितना खतरनाक है या कितना सुरक्षित है। देखिए, जिसको करना होता है उसके लिए तो ज़रूर ही करना है, रिस्क लेते हुए में करना पड़ता है। इसमें रिस्क है ऑब्वियसली, ज़्यादातर सर्जरी जो शरीर के इम्पोर्टेंट खून की नलियां हैं उसके बहुत पास में होती है, तो रिस्क है। पूरी तरह से नो रिस्क सर्जरी है ऐसा नहीं कह सकते हैं, लेकिन अभी आजकल जो हमारी टेक्निक है मिनिमल इन्वेसिव spine surgery के ज़रिए हम ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षित तरीके से यह सर्जरी कर पा रहे हैं, जिसमें कम से कम हानि जान की या नसों की कोई नई तकलीफ न हो पाँव में, इस बात को हम सुनिश्चित करते हैं। कुल मिलाकर यदि रीढ़ की हड्डियों में टेढ़ापन है जो स्पष्ट दिखता है, तो आपको ऐसे डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए जो उसका सर्जरी के द्वारा इलाज करते हैं। और यदि पाँव में तकलीफ हो तब तो जितनी जल्दी हो सके उसकी सर्जरी के लिए तैयारी करके करवा लेनी चाहिए। यदि पाँव में तकलीफ नहीं हो तो डॉक्टर के सलाह को मानते हुए फॉलोअप में रहना चाहिए और यदि ज़रूरत पड़े भविष्य में तो सर्जरी करना चाहिए। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की जानकारी हम आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा ला सकें।